The accounting class की और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए।
पिछली वीडियो में हमने Schedule 3 पार्ट 1 जिसमें कंपनी की बैलेंस शीट का फॉर्मेट दिया गया था वो बताया है। तो आज की वीडियो में हम लोग उसका second part statement of profit and loss को सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। आपके सामने ये एक statement of profit and loss का फॉर्मेट दिया हुआ है, देख लीजिए। Statement of profit and loss for the year ended, जो डेट होगी वो डेट लिख दिया जाएगा जिस डेट को बनाया जा रहा है। इसके अंदर चार कॉलम है। पहला कॉलम है पार्टिकुलर्स का, दूसरा है नोट्स का, तीसरा है figures for the current reporting period, यानी करंट ईयर का जो भी फिगर्स होगा, जो अमाउंट होगा उसको यहाँ लिखा जाएगा। और दूसरा लास्ट कॉलम जो है, चौथा कॉलम, वो है figures for the previous reporting period, पिछले साल का जो भी फिगर्स होगा, जो अमाउंट होगा वो यहाँ लिखा जाएगा। इस तरीके से बैलेंस शीट में अमाउंट के दो कॉलम होते हैं, एक पिछले साल के और एक करंट ईयर के। उसी तरीके से statement of profit and loss में भी दो साल के कॉलम बनाए जाएंगे, एक करंट ईयर के और एक पिछले साल के यानी प्रीवियस ईयर के। इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें पहला पॉइंट है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, यानी वो रेवेन्यू जो बिजनेस की मेन एक्टिविटी से आता है, बिजनेस जिस चीज़ का होता है उससे कमाई जाने वाली इनकम रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कहलाती है। इसको हम लोग डिटेल में देखेंगे। दूसरा हेड है अदर इनकम, जो ऑपरेटिंग इनकम के अलावा इनकम जो आती है जिसे हम लोग नॉन ऑपरेटिंग इनकम कह सकते हैं, जैसे कि इनकम फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी या इनकम फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी। इसके बाद ये इसका टोटल कर देंगे हम पहले और दोनों दूसरे का, तो ये हो जाएगा टोटल रेवेन्यू। अब टोटल रेवेन्यू के बाद हम एक्सपेंसेस लिखेंगे और एक्सपेंसेस को फिर माइनस करेंगे। एक्सपेंसेस क्या-क्या हो सकता है? एक्सपेंसेस में हम लोग cost of material consumed, purchases of stock in trade, changes in inventories of finished goods, work in progress and stock in trade, employees benefit expenses, finance cost, depreciation and amortization expense और अदर एक्सपेंसेस हो सकते हैं। ये तमाम एक्सपेंसेस का टोटल करेंगे यहाँ पर और इसके बाद ये टोटल रेवेन्यू में से टोटल एक्सपेंस को माइनस कर देंगे। तो थ्री माइनस फोर्थ रो हम कर देंगे, थ्री माइनस फोर्थ हेड हम लोग कर देंगे, तो ये आ जाएगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स। अब इसके बाद टैक्स को माइनस करेंगे, जो भी परसेंटेज टैक्स का होगा वो इस प्रॉफिट पे निकलेगा और उस टैक्स को यहाँ माइनस कर देंगे जो कि सिक्स्थ हेड है। और टैक्स को माइनस करने के बाद अब जो प्रॉफिट आया यही आपका बिल्कुल फाइनल प्रॉफिट है। इसे हम लोग प्रॉफिट और लॉस फॉर द पीरियड कहेंगे। वो फिफ्थ माइनस सिक्स्थ रो होगा, ये फिफ्थ माइनस सिक्स पॉइंट होगा। तो पांचवें में से चौथा पॉइंट माइनस करने के बाद ये सेवेंथ पॉइंट आ जाएगा जिसे प्रॉफिट या लॉस कहेंगे पीरियड का, ये हो जाएगा। अब एक एक करके एक एक पॉइंट को हम देख सकते हैं यहाँ पर डिटेल में। तो पहले बात करते हैं हम लोग Statement of Profit की। Statement of profit and loss is a statement that shows the financial performance of a company That is profit earned और loss incurred during the accounting period. Statement of profit loss क्या होता है? वो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस का कंपनी का एक स्टेटमेंट होता है जिससे कंपनी की या बिजनेस की प्रॉफिट या लॉस पता चलती है। Format of statement of profit and loss is prescribed in part 2 of the schedule 3 of Companies Act. Part 2 में बताया गया, जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया था, पार्ट 1 में बैलेंस शीट है और पार्ट 2 में statement of profit and loss है। तो पहला पॉइंट हम लोग लेते हैं रेवेन्यू। रेवेन्यू के अंदर पहला है revenue from operations. Revenue from operation का मतलब ये होता है कि वो रेवेन्यू जो कंपनी अपनी ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कमाती है, that is activities carried on by company to earn its profit. Company जिस काम को कर रही होती है, जिस पर्पस के लिए होती है, उसका एक मेन काम होता है और उस काम को करके, चाहे वो कोई प्रोडक्ट को बेचना हो या कोई सर्विस को प्रोवाइड करना हो, जो कमाती है उसे कहते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे देखिए, नेट सेल्स जो होगा वो कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन होगा किसी मैन्युफैक्चरिंग या ट्रेडिंग कंपनी के लिए। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की बात करें तो वहाँ कोई प्रोडक्ट को बनाया जाता है और उसके बाद बेचा जाता है, तो प्रोडक्ट को बनाना और उसको बेचना, उससे जो इनकम आएगी उसे नेट सेल्स कहेंगे। या अगर आप ट्रेडिंग कंपनी की बात करें तो ट्रेडिंग कंपनी में प्रोडक्ट को बनाया नहीं जाता, बल्कि बना बनाया प्रोडक्ट खरीदा जाता है और उसे बेच दिया जाता है एज इट इज़। तो वहाँ पर जब आप बेचेंगे और बेचने से जो पैसा आएगा, टोटल जो अमाउंट आप पाएंगे बेचने के बाद, उसे नेट सेल्स की कैटेगरी में रखेंगे और वही आपका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन हो जाएगा। अगर किसी सर्विस कंपनी की बात करें तो सर्विस कंपनी में क्या होता है कि सर्विस प्रोवाइड करती है कोई कंपनी और उस सर्विस के बदले उसे फीस मिलती है, तो फी जो होगा उसके लिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन हो जाएगा। अब अगर हम लोग बात करें किसी फाइनेंशियल कंपनी की, फाइनेंशियल कंपनी का काम होता है सिक्योरिटीज़ को खरीदना, बेचना, सिक्योरिटीज़ में अमाउंट को इन्वेस्ट करना, तो वो फाइनेंशियल कंपनी के लिए क्या चीज़ होगा ऑपरेटिंग इनकम। फाइनेंशियल कंपनी के लिए इंटरेस्ट कलेक्ट करना, इंटरेस्ट कमाना, डिविडेंड कमाना शेयर्स पर, यही उनका मेन टास्क है। इसलिए इंटरेस्ट कमाना और डिविडेंड कमाना फाइनेंशियल कंपनी के लिए ऑपरेटिंग एक्टिविटी होगा, लेकिन नॉन फाइनेंशियल कंपनी के लिए ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी नहीं होगी। नॉन फाइनेंशियल कंपनी के लिए इंटरेस्ट और डिविडेंड अदर इनकम की कैटेगरी में आ जाएगी। तो चलिए देखते हैं अदर इनकम में क्या हो सकता है। अदर इनकम यानी जो ऑपरेटिंग इनकम के अलावा जो कोई भी कमाई हो वो नॉन ऑपरेटिंग हो जाएगी। आपका जो मेन बिजनेस है, जिस चीज़ को आप बेचना चाहते हैं या बेचते हैं या जिस चीज़ की आप सर्विस प्रोवाइड करते हैं, उसके अलावा कोई और कमाई आपकी होती है तो वो अदर इनकम में आ जाती है। Other income means revenue earned by the company from other sources, that is not from the business activities. आपकी मेन बिजनेस एक्टिविटी से वो कमाई नहीं हो रही। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे gain on sale of a fixed asset, आपके पास एक फिक्स्ड एसेट थी, कोई मशीनरी थी या कोई बिल्डिंग थी, आपने उसे बेच दिया और बेचने के बाद उस पर कोई आपको गेन हुआ, तो वो जो गेन है वो अदर इनकम की कैटेगरी में आएगा, क्योंकि फिक्स्ड एसेट्स को बेचना है, मशीनरी को बेचना आपका मेन काम नहीं था, वो आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी नहीं थी।
उसके अलावा एक्सेस प्रोविजन रिटर्न बैक, किसी चीज़ का प्रोविजन आपने ज़्यादा किया था, अब आप उसे वापस कर रहे हैं, तो उस प्रोविजन को ख़त्म करना भी आपकी अदर इनकम में शामिल हो जाएगा। बैड डेट्स रिकवर्ड, अगर आपने बैड डेट ज़्यादा बना लिया था या बैड डेट्स बनाया था, ऐसा अमाउंट जो आपको लगता था कि नहीं मिल पाएगा और आपने उसे बैड डेट्स मान करके उसको माइनस कर दिया था, यानी अपनी इनकम कम कर दी थी, लेकिन अब आपको वो बैड डेट्स मिल जा रहा है, यानी डूबा हुआ पैसा वापस मिल रहा है, तो अब आपके लिए वो इनकम हो जाएगा और उसको हम लोग अदर इनकम की ही कैटेगरी में रखेंगे। इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें जैसा कि मैंने बताया, interest earned on fixed deposits with banks by non finance company. अगर आपका बिजनेस नॉन फाइनेंस नेचर का है, यानी फाइनेंशियल कंपनी आपकी नहीं है, तो जो भी आप इंटरेस्ट कमाते हैं किसी डिपॉजिट्स पर या किसी इन्वेस्टमेंट पर, वो इंटरेस्ट भी आपका अदर इनकम में ही आएगा। इसको पहले पॉइंट में ही बता चुका था मैं। उसी तरीके से डिविडेंड, अगर कोई नॉन फाइनेंस कंपनी कमाती है तो उसके लिए डिविडेंड अदर इनकम की कैटेगरी में आएगा। लेकिन याद रखिए, फाइनेंशियल कंपनी के लिए इंटरेस्ट और डिविडेंड ऑपरेटिंग एक्टिविटी होती है, जिसको मैंने यहाँ नोट में बताया है। In case of a finance company, interest and dividends earned are revenue from operation. अगर फाइनेंस कंपनी होगी तो यही interest and dividend revenue from operation यानी पहली कैटेगरी में दिखाया जाएगा। अब बात करते हैं हम लोग एक्सपेंसेस की। एक्सपेंसेस की भी कई कैटेगरी है, जिसके अंदर पहला है कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड। अगर आपका बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग नेचर का है तो मैन्युफैक्चरिंग नेचर के बिजनेस में आप गुड्स को प्रोड्यूस करते हैं और प्रोड्यूस करने के बाद सेल करते हैं। तो जब आप गुड्स को प्रोड्यूस करते हैं तो वहाँ पर आपको एक ओपनिंग इन्वेंट्री होती है या opening stock of raw material होता है, और उसके बाद आप कुछ चीज़ें परचेज करते हैं और उसके बाद उसमें से आप क्लोजिंग इन्वेंट्री को माइनस कर देते हैं। तो साल के शुरू में आपके पास जो इन्वेंट्री ओपनिंग थी, यानी जो बिल्कुल बची हुई थी वो, और साल के दौरान पूरे साल में आपने जितनी परचेज की है और इन्वेंट्री वो ऐड कर देते हैं और साल के आखिर में बची हुई इन्वेंट्री को माइनस कर देते हैं। तो इस तरीके से पूरे साल में आपने मटेरियल कितना कंज्यूम किया उसकी कॉस्ट पता चल जाती है। दूसरा है purchase of stock in trade, यानी वो स्टॉक जो आप परचेज करते हैं रीसेलिंग के पर्पज़ के लिए, उसको हम लोग purchase of stock in trade की कैटेगरी में रखते हैं। तो ये बात हम लोग उसकी कर रहे हैं स्टॉक इन ट्रेड की, जहाँ पर आप ट्रेडिंग बिजनेस करते हो, जो बना बनाया गुड्स को खरीदते हैं और बेच देते हैं, तो वहाँ पर इसकी बात की जा रही है, क्योंकि यहाँ पर कंज्यूम्ड की बात नहीं होगी। मटेरियल कंज्यूम्ड वहाँ होता है जहाँ आप प्रोडक्शन कर रहे होते हैं, लेकिन जहाँ प्रोडक्शन आप नहीं करते हैं, आप ट्रेडिंग बिजनेस करते हैं, तो वहाँ पर बना बनाया स्टॉक रेडीमेड कंप्लीट प्रोडक्ट आपके पास आता है और कंप्लीट चला जाता है, आप किसी तरह की कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं करते हैं। तो ये वहाँ की बात की जा रही है, purchase of stock in trade. आप अपने स्टॉक के लिए जितनी चीज़ें परचेज करते हैं उसकी कॉस्ट यहाँ पर लिखी जाएगी। Changes in inventories of finished goods, work in progress and stock in trade.
इसका मतलब ये होता है कि this means the difference between the opening and closing inventories of the stock, difference between opening and closing inventories of the finished goods and difference between opening and closing inventories of the work in progress. तो इसका जो डिफरेंस आप निकालते हैं उस डिफरेंस वाले अमाउंट को आप इस थर्ड वाली कैटेगरी में रखेंगे, changes in inventories of finished goods, work in progress and stock in trade. चौथा employees benefit expenses. Employed benefit expenses means amount paid for the benefit of the employees. Employee की भलाई के लिए जो कुछ पे किया जाता है वो चाहे वेजेस हो, सैलरीज हो, बोनस हो, लीव इनकैशमेंट हो। लीव इनकैशमेंट का मतलब होता है छुट्टी के बदले दिया जाने वाला पैसा। कुछ ऐसी छुट्टियां होती हैं, कुछ ऐसी लीव होती हैं, कुछ ऐसी वैकेशन होते हैं जिनको कमाया जाता है, यानी अगर वो वैकेशन न लिया जाए तो कंपनी उसके बदले में पैसा देती है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो छुट्टियों के बदले पैसा पसंद करते हैं, तो उनके लिए ये एक अच्छा इंसेंटिव हो जाता है, एक अच्छा बेनिफिट हो जाता है। तो ये लीव इनकैशमेंट एक तरह का बेनिफिट है जो एम्प्लॉय को दिया जाता है। उसके अलावा स्टाफ वेलफेयर एक्सपेंसेस, एम्प्लॉयज़ की भलाई के लिए बहुत सारे और भी एक्सपेंसेस हो सकते हैं, जैसे मेडिकल इंश्योरेंस, अ, और उसका ट्रांसपोर्टेशन एक्सपेंसेस एट्सेट्रा और एट्सेट्रा है, यानी इनके अलावा कुछ और भी हो सकता है जो भी पॉसिबल हो। वो कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है कि कंपनी कितने तरह का बेनिफिट या कितने तरह का अलाउंसेस या कितने तरह की फैसिलिटी कंपनी प्रोवाइड कर रही है। कहीं कहीं पे बच्चों का एजुकेशन का पैसा दिया जाता है, एम्प्लॉइज़ के, अ, एम्प्लॉइज़ के बच्चों का के एजुकेशन की फ़ी दी जाती है, कहीं कहीं पे इंटरटेनमेंट का भी अलाउंस दिया जाता है। तो इस तरीके से वो कंपनी पे डिपेंड करता है कि कंपनी कितने तरह की बेनिफिट या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रही है, तो वो सारी चीज़ें एम्प्लॉइज़ बेनिफिट एक्सपेंसेस में आ जाएगी। पांचवा है फाइनेंस कॉस्ट। बिजनेस के अंदर फाइनेंसिंग एक्टिविटी भी होती है। फाइनेंसिंग एक्टिविटी यानी जैसे कि लोन को लेना या लोन को चुकाना। तो अगर लोन की बात करें हम, तो लोन जब लिया जाता है तो उसमें एक चीज़ होती है लोन प्रोसेसिंग फ़ी, यानी लोन लेते वक्त प्रोसेसिंग फ़ी चार्ज किया जाता है, वो बैंक या जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो चार्ज कर लेते हैं। तो लोन प्रोसेसिंग फ़ी एक तरह की कॉस्ट हुई जिसे फाइनेंस कॉस्ट कहेंगे, उसको हम लोग इसी कैटेगरी में रखेंगे। इसके अलावा discount on issued debentures, company अगर डिबेंचर्स को इशू करती है और वो डिस्काउंट पर इशू करती है, तो डिस्काउंट पर अगर डिबेंचर इशू किया जाता है तो वो डिस्काउंट एक तरह का एक्सपेंस है या एक तरह का लॉस है, उसको आप इसी फाइनेंस कॉस्ट में ही करेंगे, क्योंकि इशू ऑफ डिबेंचर एक फाइनेंशियल एक्टिविटी होती है। आप Cash Flow Statement अगर आप पढ़े होंगे या जानते होंगे तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि फाइनेंशियल एक्टिविटी कौन-कौन सी होती है। मैंने वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं ताकि आपको Cash Flow Statement और फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ क्लियरली समझ में आ जाए। इसके अलावा premium payable on redemption of debentures, company redemption करती है अगर डिबेंचर्स का प्रीमियम पर। रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स का मतलब होता है कि कंपनी डिबेंचर्स की मैच्योरिटी पर उसका पैसा लौटा देगी, लेकिन वो पैसा प्रीमियम पर लौटाएगी। प्रीमियम पर लौटाएगी मतलब ये है कि जितना उसका पार वैल्यू है उससे ज़्यादा लौटाएगी। जैसे मान लीजिए सौ रुपये का डिबेंचर है, कंपनी ने इशू किया था, लेकिन वो चाहती है कि इसे एक सौ बीस रुपये में रिडीम करे, यानी बीस रुपये ज़्यादा दे। तो ये जो बीस रुपये ज़्यादा दिया जा रहा है उसे कहेंगे premium payable on redemption of debentures, और उसको इसी फाइनेंस कॉस्ट की ही कैटेगरी में रखेंगे, क्योंकि ये तमाम चीज़ें डिबेंचर्स या लोन्स जो है वो फाइनेंशियल एक्टिविटी का पार्ट होता है, इसीलिए इससे रिलेटेड कॉस्ट भी फाइनेंस कॉस्ट कही जाएगी और उसको हम लोग इस पांचवी हेड में दिखाएंगे। याद रखिए bank charges are not shown under finance cost but are shown under other expenses. लेकिन अगर बैंक चार्जेस है, ये एक नॉर्मल तरह का चार्ज होता है, बैंक बहुत सारी चीज़ों का चार्ज काट लेता है। आजकल आप लोग देखते होंगे कि बैंक कभी एसएमएस का पैसा काटता है, कभी एटीएम का काटता है, कभी स्टेटमेंट के लिए काट लेता है। तो बहरहाल जो भी बैंक चार्जेस होता हो, बैंक जो भी अमाउंट चार्ज करता है या काट लेता है, वो फाइनेंस एक्टिविटी में नहीं रखते हैं, बल्कि वो एक नॉर्मल एक्सपेंसेस है, उसको हम लोग अदर एक्सपेंसेस की कैटेगरी में रखेंगे। छठवां है आपका depreciation and amortisation expenses. Depreciation और एमोर्टाइजेशन ये दोनों नॉन कैश एक्सपेंसेस हैं, यानी इसमें कोई पैसा नहीं खर्च होता, आप कोई अमाउंट नहीं खर्च करते, आप कुछ देते नहीं हैं, लेकिन ये एक्सपेंस होता है। वो ये होता है कि आपकी जो एसेट्स होती है वो धीरे-धीरे खर्च होती जाती है, तो एसेट्स का कंजम्पशन ही डेप्रिसिएशन कहलाता है। अब यहाँ पे एक टर्म है डेप्रिसिएशन और एक है एमोर्टाइजेशन, दोनों की मीनिंग और सेंस लगभग सेम है, सिर्फ वर्ड का डिफरेंस है और उसकी एप्लीकेशन अलग-अलग जगह होती है। डेप्रिसिएशन को हम टेंजिबल फिक्स्ड एसेट्स के केस में देखते हैं। अगर कोई टेंजिबल फिक्स्ड एसेट्स जैसे कि बिल्डिंग, मशीनरी, प्लांट, व्हीकल्स, ये सारी चीज़ें टेंजिबल फिक्स्ड एसेट्स हैं। अगर इसमें कोई कमी होती है, इसकी वैल्यू में कमी आती है, तो उस कमी को डिप्रिसिएशन कहते हैं। जब इनटेंजिबल एसेट्स की बात होती है तो इनटेंजिबल एसेट्स की भी एक लाइफ होती है। पहले इंटेंजिबल समझ लीजिए, इंटेंजिबल वो होती है जिसे छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, जिसमें goodwill, patent, trademark, copyright etcetera, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो जैसे पेटेंट आपने कराया, मान लीजिए पेटेंट आपने कराया वो चौदह साल के लिए है, तो जो अमाउंट आपने पेटेंट के लिए पे किया है वो चौदह साल बाद ख़त्म हो जाएगा। तो हर साल जितना अमाउंट पेटेंट का कम होता जा रहा है उस कमी को ही हम लोग अमोर्टाइजेशन कहेंगे। चौदह साल बाद पूरा खत्म हो जाएगा। ये मैंने एग्जाम्पल के तौर पे लिया है, चौदह साल, हर कंट्री का अलग-अलग हो सकता है। Amortization is the cost of intangible fixed assets written off over their estimated useful life. Intangible assets की कॉस्ट को ही हम लोग अमोर्टाइजेशन कहते हैं, जिस तरीके से टेंजिबल एसेट्स की कॉस्ट को डिप्रिसिएशन कहा जाता है। अब लास्ट वाला है अदर एक्सपेंसेस। वो तमाम एक्सपेंसेस जो ऊपर की छह हेड में नहीं आ सकते हैं उनको हम लोग अदर एक्सपेंस की कैटेगरी में रखते हैं। तो expenses that are not shown under any of the above six categories are shown under the other expenses. Example जैसे carriage inward, carriage outward, bank charges etcetera. Bank charges को हमने पहले बता दिया था कि बैंक चार्जेस को फाइनेंस कॉस्ट में नहीं रखते हैं बल्कि अदर एक्सपेंसेस में रखते हैं। कैरेज इनवर्ड वो अमाउंट होता है जो गुड्स को परचेज करने पे आप ट्रांसपोर्टेशन पे करते हैं। कैरेज आउटवर्ड वो होता है जो गुड्स को सेल करने पर आप ट्रांसपोर्टेशन पे करते हैं। तो इनवर्ड और आउटवर्ड दोनों अपोजिट है, हालांकि दोनों ही एक्सपेंसेस है, लेकिन एक जो है वो आपका डायरेक्ट एक्सपेंसेस है और दूसरा इनडायरेक्ट एक्सपेंस की कैटेगरी में आता है। अगर हम इसको डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से बांटें तो यही हो जाएगा। अब आप ये देख लीजिए, ये Statement of Profit and Loss जो मैंने आपको बताया थी, ये सारे पॉइंट मैंने आपको डिस्कस कर दिए, ये सारी चीज़ें बता दी हैं। टैक्स के लिए मैंने बता दिया आपको कि टैक्स का एक परसेंटेज होता है जिसे घटाया जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी होगी। Thanks for watching. तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।